Question number 9, देखिए what should be the value of a if the value of, ते देखिए 2x square plus x minus a equal to 5, यानि ये जो है हमारा equation है, ये 5 के क्या है, equal है, यहाँ x की value क्या दी गई है, 0, चलिए solve करते हैं, यहाँ लिखिए, जो given था उसको लिखिए, given, given में क्या मिला, 2x square plus x minus a, ये किसके equal थे, 5 के, यहाँ putting value कीजिए, putting value, putting value में x की value क्या मिला था, 0, solve कीजिए question को, देखिए 2 है, 2 कीजिए, x में क्या मिला, 0, यानि, 0 का square, plus है, plus कीजिए, x, x में क्या मिला में, 0, minus a, अब देखिए, a लिखिए यहाँ पे, a equals to 5, solve कीजिए, देखिए, 0 का square, 0 होगा, 2, 0, 0, यहाँ 0 कीजिए, यहाँ देखिए, plus, क्या मिला, 0, minus का a, is equals to 5, solve कीजिए question को, देखिए, 0 और 0, क्या मिला में, 0, लिखने के जरुवत नहीं है, यहाँ देखिए, बसा क्या, minus का a, is equals to 5, अब देखिए, variable part में, negative नहीं रहेगा, negative को, इस साइट भेजेंगे, हमें क्या मिलेगा, a is equals to minus का 5, यह हमारा answer होगा, यह question हमारे solve के, that's it,